मुस्कार स्वागत हापका NS News exclusive में मैं हूर रन्जिता पठारे और हाजिर हूँ आज के भारते गोज में सियाचीन जहां हमारे देश की रक्षा के लिए हमारे देश के वीर सपूत तयार होते हैं देश की रक्षा के लिए वहां तैनार वीर सपूत शहीद हो गए हैं उन चार जवानों की कहानी सुनते हैं जो सियाचीन में हमारे देश के रक्षा करते हुए शहीद हो गए सियाचीन में देश के रक्षा के लिए शहीद हुए चार जवान की पूरी कहानी जानते हैं सियाचीन ब्लेशियर में सोंवार को दो पहर भार, भारी हिम्सकलन में शहीद हुए सेना की पेट्रोलिंग पार्टी के चार जवानों के सिनाक्त हो गई है इसमें से तीन जो है वो पंजाग के है और एक जो है वो हिमाचर प्रदेश के थे हिम्सकलन में च्छा लोगों की मौत हुई थी जिसमें से दो पोटर थे इसकी चपेट में दो अन्य गंभीर रूप से घायलों का इलाज चल रहा है सैन्य प्रवक्ता की और से मंगलवार की देशाम शहीदों के नाम जारी किये गए इनमा पंजाब के होश्यारपुर जिले के मुकेरिया तहसिल के सैडोन गाउ का सिपाही डिंपल कुमार अमरसर जिले के अजनाला तहसिल के घूने पाल गाउ का नायक मनिंदर सी है वसंगरूर जिले के मालेस कोटला तहसिल के गोवारा गाउ का सिपाही वीरपालसी और हिमाचर प्रदेश के सोलोन जिले के अरकी तहसिल के डोंची गाउ का सिपाही मनिश कुमार शामिल था सियचीन ग्लेशियर में मंगलवार दोपर बादी हिमसकलन में सेना की पेट्रोलिंग पार्टी के आठ जवान और पोर्टेड लापता हो गए इसमें से च्छा की मौत सेना ने देर रात कुष्टी कर दी छे लोगों की मौत की लेकिन दो लोग अभी भी लापता है 19,000 फूट की उचाई पर जिस वक्त हिमसकलन हुआ जवान उत्रे ग्लेशियर में थे पोर्ट्रेट समें पेट्रोलिंग पार्टी चौकी पर बीमार एक अन्य व्यक्ति को निकालने गई थी तभी काजी और बाना पोस्ट के बीच में हिमसकलन की चपेट में आ गए हिमसकलन के तकाल बाद सेना की और से इलागे में व्याबक पैमाने पर बचाओ कारे चलाया गया था जिसके बाद छे लोगों के शव मिल तुके हैं लेकिन अभी भी दो लोग लाबता है आज के भारत एक खोज में इतना ही था ऐसे वीडियोस के जानकारी क्लिए बने रही है और इसमें से इसलोजे के साथ आइक्यों गुट नाइट